हेलो फ्रेंड, मेरा नाम है Mrinal Ghosh और मेरा यूट्यूब चैनल में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम आपको दिखाएंगे कैसे हम बहुत ही आसान तरीका से Aadhaar Card Active है या नहीं चेक कर सकते। वो कैसे करते हैं वही आज हम इस Video में दिखाएंगे। तो इसके लिए आपको पूरा वीडियो देखना पड़ेगा। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले हमको कोई भी एक ब्राउज़र से गूगल पे जाना पड़ेगा। गूगल पे चला जाएंगे तो नीचे हमको सर्च बार दिखेगा। वही सर्च बार में जाके हमको लिखना पड़ेगा MyAadhaar. तो हम क्या करेंगे, सर्च बार में जाके MyAadhaar लिख के सर्च कर देंगे। तो देखिए इधर पहला वाला जो लिंक दिख रहा है my Aadhaar dot U I D I dot gov dot in, वही लिंक पे क्लिक करना पड़ेगा। वही लिंक पे क्लिक कर देंगे तो MyAadhaar का ऑफिशियल वेबसाइट ओपन हो जाएगा। तो हम क्या करेंगे, इधर पहला वाला जो लिंक दिख रहा है वही लिंक पे क्लिक कर देंगे। तो देखिए इधर MyAadhaar का ऑफिशियल वेबसाइट ओपन हो गया। हम चाहे तो डायरेक्ट एड्रेस बार में जाके my Aadhaar dot U I D I dot gov dot in लिख के भी MyAadhaar का ऑफिशियल वेबसाइट ओपन कर सकते। तो हम कोई भी एक प्रोसेस से MyAadhaar ओपन कर लेंगे। ओपन करने के बाद हमको थोड़ा नीचे आना पड़ेगा। नीचे आ जाएंगे तो इधर हमको एक ऑप्शन मिल जाएगा, services which can be availed even if mobile number is not registered with Aadhaar. अगर Aadhaar Card में मोबाइल नंबर रजिस्टर नहीं रहेगा तब भी ये सर्विस हमको मिल जाएगा। तो देखिए नीचे check Aadhaar Validity ऑप्शन दिखेगा, वही check Aadhaar Validity ऑप्शन पे क्लिक करना पड़ेगा। उधर क्लिक कर देंगे तो check Aadhaar Validity का पेज आ जाएगा। तो इधर हमको Aadhaar नंबर डालना पड़ेगा। Aadhaar नंबर डालने के बाद नीचे कैप्चा डालना पड़ेगा, जो कैप्चा हमको राइट साइड में दिख रहा है। तो हम क्या करेंगे, इधर Aadhaar नंबर और कैप्चा दोनों ही डाल देंगे। ये दोनों डालने के बाद नीचे जो प्रोसीड ऑप्शन दिख रहा है वही प्रोसीड ऑप्शन पे क्लिक करना पड़ेगा। तो हम क्या करेंगे, पूरा फिलअप कर देंगे। तो देखिए इधर हम पूरा फिलअप कर दिया। पूरा फिलअप करने के बाद नीचे जो प्रोसीड ऑप्शन दिख रहा है वही प्रोसीड ऑप्शन पे क्लिक करना पड़ेगा। प्रोसीड ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे तो देखिए अभी इधर दिखा रहा है सबसे ऊपर में Aadhaar नंबर दिख रहा है और राइट साइड में दिख रहा है एग्जिस्ट, यानी Aadhaar नंबर एक्टिव है। और नीचे दिख रहा है Aadhaar वेरिफिकेशन कंप्लीटेड। नीचे हमको एज बैंड दिखेगा थर्टी टू फोर्टी ईयर्स, यानी, यानी ये जो Aadhaar Card होल्डर है इसका एज थर्टी टू फोर्टी ईयर्स के अंदर है। नीचे जेंडर दिखेगा, जेंडर मेल दिख रहा है। नीचे स्टेट का नाम भी दिख जाएगा, कौन सा स्टेट का Aadhaar Card है। उसके नीचे मोबाइल नंबर रजिस्टर रहेगा तो इधर हमको मोबाइल नंबर दिखेगा। मोबाइल नंबर का लास्ट थ्री डिजिट हमको दिख जाएगा। थ्री डिजिट से हमको पता चल जाएगा कौन सा मोबाइल नंबर Aadhaar Card में रजिस्टर्ड है। तो ऐसे ही हम बहुत ही आसान तरीका से Aadhaar Card Active है या नहीं ऑनलाइन में चेक कर सकते। I hope मेरा वीडियो अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर करना और बहुत सारे शेयर करना और मेरे को कमेंट करके बताना कि कैसा लगा। और मेरे चैनल में नए हो तो सब्सक्राइब भी ज़रूर करना। आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे कोई नया वीडियो के साथ। जय हिंद।